नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Harshit Dwivedi और मैं आपका स्वागत करता हूं अपनी इस वीडियो में। पार्ट 80 है दोस्तों ये Laxmikanth की sixth edition की किताब का। यहाँ पे हम लोग बात करेंगे veto power of the president के बारे में। अभी जब veto power of the president के बारे में बात आई तो कहीं ना कहीं हमारे संविधान में कुछ ऐसे अरेंजमेंट्स किए गए हैं जहां पे अगर एग्जीक्यूटिव से कुछ गलती हो जाती है या लेजिस्लेचर से कुछ गलती हो जाती है तो उस गलती को जो हमारे President साहब हैं वो करेक्ट कर सकें। इस वीटो पावर के अंदर इंडियन President को बहुत से तरीके के वीटो दिए गए, absolute veto, suspension veto, suspensive veto, pocket veto, इन सब वीटो के बारे में देखेंगे। दुनिया भर की जो डेमोक्रेसीज है उसमें जो मेन चार प्रकार के वीटो होते हैं, जिसमें इंडिया के President के तीन वीटो और एक और मिला दीजिए Qualified Veto, ये सारे वीटो एक्चुअली में होते क्या है ये भी हम देखेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले I hope आपने किताब खरीद ली हो। वीडियो पे लाइक का बटन दबाना मत भूलिए। टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए, नीचे लिंक दिया हुआ है। इंस्टाग्राम पे फॉलो करके आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, वहां पे आपकी जो भी जेन्युइन क्वेरीज होगी मैं आंसर करने की कोशिश करूंगा। और मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए आप चैनल के मेंबर भी बन सकते हैं। अब देखिए, एक बिल को अगर पार्लियामेंट से पास कराना है तो मैंने आपको पहले ही बताया कि पार्लियामेंट में राज्यसभा और लोकसभा के साथ हमारे राष्ट्रपति साहब भी आते हैं। तो अगर राज्यसभा लोकसभा से कोई बिल पास हो जाता है तो वो तब तक नियम नहीं बनेगा जब तक उस पर हमारे राष्ट्रपति के सिग्नेचर नहीं होते। ठीक है, तो जब भी ऐसा कोई बिल हमारे राष्ट्रपति के पास पहुंचेगा उसकी एसेंट के लिए, तो राष्ट्रपति जी के पास तीन अल्टरनेटिव्स हैं under article 111 of the Indian constitution. पहला अल्टरनेटिव है he may give his assent to the bill. दूसरा अल्टरनेटिव है he may withhold his assent to the bill. ठीक है, तो या तो वो एसेंट दे सकते हैं या वो एसेंट देने से मना कर सकते हैं, रिजेक्ट कर सकते हैं। तीसरा, he may return the bill if it is not a money bill, यानी कि मनी बिल को रिटर्न करने की ताकत नहीं है President के पास। मनी बिल को या तो वो एसेंट देंगे या विदहोल्ड करेंगे। तो अगर मनी बिल के अलावा कोई दूसरा बिल है तो वो उसको रिटर्न कर सकते हैं for the reconsideration of the parliament. ठीक है, तो मतलब President के पास हमारी पार्लियामेंट यानी लोकसभा राज्यसभा से बिल पास होके आया, तो अगर President साहब ने अप्रूवल दे दिया वेल एंड गुड, नियम बन गया, नहीं दिया तो रुक गया। और President साहब चाहें तो उस बिल को वापस पार्लियामेंट को वापस कर सकते हैं। पार्लियामेंट फिर से उसके ऊपर बहस करेगी विद या विदाउट अमेंडमेंट्स। उस बिल को अगर फिर से पार्लियामेंट ने पास करके फिर से President को दिया तो इस बार तो President को असेंट देनी ही पड़ेगी। तो केवल एक बार President एक बिल को वापस भेज सकते हैं पार्लियामेंट के पास रिकंसीडरेशन के लिए। अभी के लिए अरेंजमेंट कुछ ऐसा है कि मनी बिल को रिकंसीडरेशन के लिए वापस नहीं भेजा जा सकता, मनी बिल को नहीं भेजा जा सकता और कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल को भी नहीं भेजा जा सकता। अभी वो किसके थ्रू हुआ, ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट, वो भी मैं आपको थोड़ी देर में बताता हूं। तो भैया President के पास वीटो पावर है over the bills passed by the parliament. ठीक है, वीटो की बात की जाए तो वीटो एक लैटिन शब्द है। वीटो का मतलब, लैटिन शब्द जो है वीटो, उसका मतलब इंग्लिश में होता है फॉरबिड, यानी किसी चीज को रोक देना। तो यहां पे वीटो के थ्रू हो क्या जा रहा है, रोका जा रहा है। अभी यहां पे जो President को वीटो पावर दी गई है, ये वीटो पावर एक्चुअली में President को दी क्यों गई है? तो अगर आप Laxmikanth में देखोगे तो दो रीजंस दे रखे हैं। पहला रीजन ये दिया है कि पार्लियामेंट कल की डेट में कुछ उल्टा सीधा लेजिस्लेशन लेके आती है, कुछ इल कंसीडर्ड लेजिस्लेशन आती है, लेके आती है, जो या तो बहुत ज्यादा कम्युनल है, सेक्युलरिज्म के खिलाफ है, उल्टी सीधे नियम कानून बना रही है, अपनी मनमानी कर रही है, हेस्टी कंसीडर्ड लेजिस्लेशन है। क्योंकि जरूरी नहीं कि पार्लियामेंट हमेशा सही तरीके से काम करे, हो सकता है पार्लियामेंट से भी कभी-कभी गलती हो जाए। तो अगर पार्लियामेंट से गलती हो जाती है तो वीटो पावर के थ्रू President को एक ताकत दी हमारे संविधान में कि उस गलती को President सुधार सकता है। ठीक है, कैसे? अपनी वीटो पावर का प्रयोग करके। पहला रीजन ये दिया गया है वीटो पावर President को देने का। दूसरा रीजन क्या है कि भैया ऐसा कोई लेजिस्लेशन जो हमारे संविधान के मूल भावनाओं के अगेंस्ट है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, तो देखिए हमारे President भले ही नॉमिनल एग्जीक्यूटिव है, वो रियल एग्जीक्यूटिव नहीं है, भले हमारे President के पास ताकत नहीं है जो इससे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को बहुत ज्यादा चेक करने की, रियल में कोई ताकत नहीं है, डायरेक्टली इलेक्टेड नहीं है, फिर भी हमारे President को हमारे संविधान ने एक सीधी सीधी रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है कि अगर एग्जीक्यूटिव या फिर लेजिस्लेचर कुछ गलत लेजिस्लेशन करते हैं, एक ऐसा लेजिस्लेशन जो कल की डेट में हमारे संविधान के अगेंस्ट है, तो मान लीजिए संविधान के मूल प्रोविजंस को कल की डेट में पार्लियामेंट बदल देता है, ठीक है, फंडामेंटल राइट्स हटा देता है, directive principles of state policy हटा देता है, हालांकि हटा नहीं सकते हैं क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने बोल रखा है कि आप बेसिक स्ट्रक्चर को अमेंड नहीं कर सकते। तो ऐसी कोई भी चीज जो कि पार्लियामेंट अमेंड करता है और वो President के पास सिग्नेचर के लिए जाती है, तो President उसको रोक सकता है। हालांकि नॉर्मल कर केसेस में President रोकता नहीं है, क्योंकि President की अपॉइंटमेंट भी ज्यादातर केसेस में रूलिंग पार्टी के हिसाब से ही होती है, तो President उसको रोकता नहीं। इसीलिए सुप्रीम कोर्ट को यहां पे आना पड़ा। सुप्रीम कोर्ट इस बेसिक स्ट्रक्चर को लाने की क्या जरूरत पड़ी? क्योंकि पार्लियामेंट ने जो भी इल कंसीव्ड लेजिस्लेशन पास किया उसको President ने अप्रूवल दे दिया। अगर President ही उनके अप्रूवल को रोक देता तो वो वहीं रुक जाते, लेकिन जब President के अप्रूवल के बाद वो नियम कानून बनने लगे तो सुप्रीम कोर्ट को कूदना पड़ा जंग के मैदान में। सुप्रीम कोर्ट ने बोला कैसे कर रहे हो तुम, नहीं कर सकते, कॉन्स्टिट्यूशन को बदल नहीं सकते। तो ये चीजें हैं यहाँ पे, ठीक है। तो President साहब का रोल, सुप्रीम कोर्ट का रोल थोड़ा थोड़ा आपको समझ में यहाँ पे आ रहा होगा। तो दो वजह हैं जहां पे जिनकी वजह से President को यहाँ पे वीटो पावर दी गई है। अब देखिए चार प्रकार के वीटो हैं मॉडर्न डेमोक्रेसीज में, चार प्रकार के वीटो होते हैं। पहला वीटो है आपका Absolute Veto. Absolute Veto मतलब लेजिस्लेचर ने बिल पास किया और President ने सीधे सीधे मना कर दिया कि मैं इस बिल पे कोई भी असेंट नहीं दूंगा, मैं इस बिल को फॉरवर्ड कर रहा हूं, मना कर रहा हूं। इसको बोला जाता है Absolute Veto. Qualified Veto क्या होता है कि मान लीजिए पार्लियामेंट ने कोई बिल पास करके President के पास भेजा, President ने for the reconsideration of the parliament उस बिल को वापस भेजा। अब पार्लियामेंट उस बिल को एक बड़ी मेजॉरिटी से पास करके फिर से अगर President को देती है तो President को उसको अप्रूवल देना पड़ेगा। अब ध्यान दीजिएगा, वापस रिकंसीडरेशन के लिए तो हमारे देश के ये राष्ट्रपति भी भेज सकते हैं पार्लियामेंट के पास, लेकिन पार्लियामेंट को अगर फिर से उस रिकंसीडरेशन वाले बिल को पास कराना है तो किसी एक स्पेशल या हायर मेजॉरिटी की जरूरत नहीं है। यूएस की सेनेट और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स अगर कोई बिल पास करके डोनाल्ड ट्रंप को देते हैं और डोनाल्ड ट्रंप उस बिल को वापस भेज देते हैं रिकंसीडरेशन के लिए, तो उस केस में जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव है और सेनेट है उनको एक हायर मेजॉरिटी से उस बिल को पास करना पड़ेगा और फिर से डोनाल्ड ट्रंप को देना पड़ेगा। ठीक है, तो इसको बोला जाता है Qualified Veto. ठीक है, Suspensive Veto क्या होता है? इंडिया वाला। Suspensive Veto ने President ने रिकंसीडरेशन के लिए बिल पार्लियामेंट के पास भेजा, पार्लियामेंट ने उस बिल को फिर से विद और विदाउट अमेंडमेंट एक उसी ऑर्डिनरी मेजॉरिटी से पास कर दिया जैसे पहले पास किया था। उस केस में President को अब यहां पे अप्रूवल देना पड़ेगा। तो Qualified Veto कहां पे हो रहा है? यूएस में, जहां पे एक बार राष्ट्रपति वापस भेज रहा है बिल को तो बिल को आपको हायर मेजॉरिटी से पास कराना है। इंडिया में President के पास क्या है? Suspensive Veto, यानी कि President अगर वापस भेजता है रिकंसीडरेशन के लिए तो वो रिकंसीडरेशन के समय पे फिर से उसी ऑर्डिनरी मेजॉरिटी से पास होता है, तो भी पार्लियामेंट तो भी President को अब दूसरे केस में अप्रूवल देना ही पड़ेगा। और चौथे तरीके का वीटो है Pocket Veto. Pocket Veto में President क्या करेगा कि उस बिल पे कोई एक्शन लेगा ही नहीं, वो बिल President की पॉकेट में पड़ा रहेगा, तो वो वैसे उस पर कुछ नहीं होगा, तो ना President उसको एक्सेप्ट करेगा, ना रिजेक्ट करेगा, ना रिकंसीडरेशन के लिए भेजेगा। इंडिया में बात की जाए तो जैसे कि मैंने बताया Qualified Veto यूएस के President के पास है, इंडिया के President के पास Qualified Veto नहीं है, Suspensive Veto है। यानी इंडिया के President ने, बार बार बोल रहा हूं सुनिए ध्यान से, पार्लियामेंट के पास बिल को रिकंसीडरेशन के लिए भेजा तो पार्लियामेंट उस बिल को फिर से ऑर्डिनरी मेजॉरिटी से पास करके President को दे दे और फिर President को अप्रूवल देना पड़ेगा। तो Qualified Veto नहीं है President के पास, इंडिया में Suspensive Veto है। तो इंडिया में President के पास Absolute Veto है, Suspensive Veto है और Pocket Veto है। ओके, ठीक है, तो ये वीटोज आपको समझ में आ गए। अब सबसे पहले बात करते हैं हम किसकी, सबसे पहले हम बात करेंगे Absolute Veto की। बहुत ध्यान से सुनिएगा, Absolute Veto की बहुत स्पेसिफिक प्रॉपर्टीज मैं आपको बताऊंगा, हालांकि किताब में लिखी है, मैं आपको इसलिए बहुत ढंग से इसलिए बता रहा हूं दोस्तों ताकि आप चीजों को समझ पाओ। देखिए, President किसी भी बिल पे अगर अपने एसेंट को देने से मना कर देता तो वो हो गया Absolute Veto, और जैसे ही President ने बिल पे अप्रूवल देने से मना कर दिया मतलब बिल खत्म, अब बिल की कोई भी वैलिडिटी नहीं है। अब इंडिया के केस में इस तरीके के Absolute Veto कब किए गए? तो इंडिया के केसेस में मेनली दो केसेस में इस तरीके के Absolute वीटोस को देखा गया। आपको पता है, एक होते हैं गवर्नमेंट बिल्स, एक होते हैं प्राइवेट मेंबर्स बिल्स। पार्लियामेंट में प्राइवेट मेंबर्स कौन है? प्राइवेट मेंबर्स वो हैं जो मंत्री नहीं है। तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की जो मेंबर हैं वो प्राइवेट मेंबर्स नहीं है। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के अलावा पार्लियामेंट में जितने भी मेंबर्स होंगे वो प्राइवेट मेंबर्स होंगे, क्योंकि वो मिनिस्टर नहीं है। अभी क्या होता है कि प्राइवेट मेंबर्स के पास भी ये ताकत है कि वो बिल्स को पार्लियामेंट में इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, हालांकि प्राइवेट मेंबर्स के बिल को केवल फ्राइडे को देखा जाता है।
बट फिर भी उनके पास ताकत है कि वो अपने बिल्स को इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। मान लीजिए कोई प्राइवेट मेंबर्स बिल्स दोनों हाउसेस से पास हो जाता है और दोनों हाउसेस से पास होने के बाद वो प्रेसिडेंट के पास पहुंचता है। तो ज्यादातर केसेस में क्या होता है कि अगर एग्जीक्यूटिव चाहता है कि एक प्राइवेट मेंबर्स बिल नियम ना बने तो उस केस में एग्जीक्यूटिव प्रेसिडेंट से ये बोल सकता है कि तुम इसको Absolute Veto कर दो, ठीक है ना। मतलब प्रेसिडेंट उसको Absolute Veto कर देगा तो भले ही वो प्राइवेट मेंबर बिल लोकसभा और राज्यसभा से पास होने के बाद प्रेसिडेंट के पास पहुंचाओ, प्रेसिडेंट उसको वीटो करके वहीं के वहीं खत्म कर सकता है। तो एक्चुअली ये पॉलिटिकल यूज हो गया Absolute Veto की ताकत का। हालांकि संविधान के मूल सिद्धांतों के अलग अलग मतलब अगेंस्ट हो जाएगा ये, बट फिर भी इस तरीके की चीजें अब कम ही होती हैं, पहले के जमाने में होती थी, अभी के लिए नहीं होती हैं। दूसरा केस Absolute Veto का कब देखने को मिल सकता है कि मान लीजिए किसी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के मेंबर ने कोई बिल इंट्रोड्यूस किया, बिल इंट्रोड्यूस किया गया, लोकसभा से पास हो गया, राज्यसभा से पास हो गया। अभी पास होने के बाद वो प्रेसिडेंट के पास गया और प्रेसिडेंट का सिग्नेचर मिलने से पहले मान लीजिए सरकार गिर गई, ठीक है, सरकार गिर चुकी है। अभी सरकार गिर गई तो नई सरकार आएगी। अब हो सकता है कि उसी लोकसभा से नई सरकार आ जाए कि कोई दूसरी पार्टी अपनी मेजोरिटी को सिद्ध कर दे, या फिर ये हो सकता है कि नई लोकसभा चुनी जाए। उन दोनों केसेस में जब नया कैबिनेट चुन के आएगा ना, ठीक है ना, वो नया कैबिनेट प्रेसिडेंट को ये एडवाइस करेगा कि भाई आप ये जो पुराना वाला बिल पास हुआ है इसको अप्रूवल दो या ना दो। तो समझिए, पहले एक सरकार थी, उस सरकार ने बिल इंट्रोड्यूस किया, बिल को दोनों हाउसेस से पास कराया, वो प्रेसिडेंट के पास पहुंच गया, प्रेसिडेंट के सिग्नेचर बाकी है, सरकार गिर गई, नई सरकार आई, वो लोकसभा के डिसॉल्व होकर नए इलेक्शन से आई या किसी दूसरी पार्टी ने मेजोरिटी साबित कर ली, वो एक अलग चीज है। लेकिन नई सरकार अगर आप प्रेसिडेंट को बोल देती कि आप इस पुराने बिल पे अप्रूवल मत दीजिए, साइन मत करिए, तो वो Absolute Veto हो जाएगा, ठीक है। तो इसको बोलते हो आप Absolute Veto. उन्नीस सौ चौवन में एक ऐसा ही बिल Absolute Veto हुआ था, किसने किया था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ने। इस बिल को क्या बोला गया था? इस बिल को बोला गया था पेप्सू एप्रोप्रिएशन बिल। अभी पेप्सू का फुल फॉर्म क्या है? वो है Patiala and East Punjab States Union. ये जो पेप्सू एप्रोप्रिएशन बिल था ये Patiala and East Punjab State Union में तब लगा था जब वहां पे प्रेसिडेंट रूल था, ठीक है। तो प्रेसिडेंट रूल के समय पे इस बिल को पास कराया गया पार्लियामेंट से, ये बिल पहुंच गया पार्लिया ये प्रेसिडेंट के पास। फिर भाई प्रेसिडेंट रूल पेप्सू से हट गया, तो वहां पे पार्लियामेंट से पास इस बिल पे प्रेसिडेंट ने एसेंट देने से मना कर दिया, राजेंद्र प्रसाद साहब ने एसेंट देने से मना कर दिया। क्योंकि इस बिल को पास कब किया गया था लोकसभा राज्यसभा में? जब पेप्सू में यानी कि Patiala and East Punjab States Union में प्रेसिडेंट रूल था, तो उस समय पे बिल को पास किया गया था। अभी जब प्रेसिडेंट रूल हट गया तो फिर इस बिल पे अप्रूवल देने की जरूरत नहीं, राजेंद्र प्रसाद जी ने अप्रूवल देने से मना कर दिया।
ठीक है, फिर 1991 में प्रेसिडेंट आर वेंकटरमन साहब ने भी एक बिल पे अपना अप्रूवल देने से मना कर दिया, जिसका नाम था salary allowances and pension of members of parliament amendment bill. हुआ यह था कि पार्लियामेंट के आखिरी दिन, यानी लोकसभा डिसॉल्व होने वाली थी, और लोकसभा जिस दिन डिसॉल्व हो रही थी उस दिन पार्लियामेंट ने salary allowances and pension of member of parliament amendment bill को पास कर दिया। अब बात यह है कि यह bill consolidated fund of India से पैसा निकाल के खत्म करेगा, डिमांड फॉर ग्रांट पे वाली बात यहां पे आ जाएगी। तो जब इसमें पैसे खर्च की बात हो रही है तो मनी बिल या फिर डिमांड फॉर ग्रांट वाले बिल में मैंने आपको पहले भी बताया है कि prior recommendation of the president is mandatory, तो इसमें prior recommendation of the president लिया नहीं गया, लोकसभा के आखिरी दिन इस बिल को पास कर दिया गया। तो ऑब्वियस सी बात है जब ये बिल पहुंचा प्रेसिडेंट आर वेंकटरमन साहब के पास, आर वेंकटरमन साहब ने इसको Absolute Veto कर दिया, साइन करने से इस पे मना कर दिया। ठीक है, तो ये तो हो गया आपका Absolute Veto के केसेस। बात करते हैं हम लोग Suspensive Veto के केसेस। Suspensive Veto ये ताकत भी आपकी इंडियन प्रेसिडेंट के बाद है। याद रखिएगा इंडियन प्रेसिडेंट के पास Qualified Veto नहीं है, अगर एमसीक्यूज में आ जाता है याद रखना, qualified veto is not a prerogative of Indian president, it is available to US president. ठीक है, इस तरीके के सवाल बन सकते हैं आपके यूपीएससी प्रीलिम्स में, कुछ भरोसा नहीं, यूपीएससी किसी किसी भी फील्ड से सवाल पूछ सकता है। अभी जब Suspensive Veto की बात आती है दोस्तों, देखिए इसके अंदर क्या, जैसा कि मैंने आपको बताया कि कोई बिल प्रेसिडेंट के पास पास होने के लिए आया तो प्रेसिडेंट ने इसको for the reconsideration of the parliament वापस भेज दिया पार्लियामेंट में। पार्लियामेंट अगर उसको विद या विदाउट अमेंडमेंट्स फिर से पास करके प्रेसिडेंट को भेजता है तो प्रेसिडेंट के ऊपर ये ऑब्लिगेटरी है कि प्रेसिडेंट उसको असेंट दे। ठीक है ना, यानी कि ये वाला जो प्रेसिडेंशियल वीटो है, Suspensive Veto, इसको ओवरराइट किया जा सकता है उसी बिल को पार्लियामेंट में पास करा के उसी ऑर्डिनरी मेजॉरिटी के साथ, यानी यूएसए के Qualified Veto में जो हायर मेजॉरिटी की जरूरत थी उसकी यहां पे जरूरत नहीं है। और दूसरी बात, ये जो Suspensive Veto है ये इंडियन प्रेसिडेंट मनी बिल के केस में इस्तेमाल नहीं करेगा। तो याद रखिएगा Indian president can not use this suspension veto in case of money bill. This is a very important point. और दोस्तों एक इंपॉर्टेंट बात, Suspensive Veto constitutional amendment bills के लिए भी इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। याद रखिए तीन मेन तरीके की बिल की यहां मैंने बात की, एक ऑर्डिनरी बिल, एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल, एक मनी बिल। मनी बिल के केस में मैंने आपको बताया कि नॉर्मल कर मनी बिल पार्लियामेंट में प्रेसिडेंट के प्रायर अप्रूवल के बाद ही आता है। तो प्रायर अप्रूवल जब प्रेसिडेंट की आ ही गई है तो बाद में जब मनी बिल प्रेसिडेंट के सामने पहुंचेगा तो या तो प्रेसिडेंट अप्रूवल दे देगा या मना कर देगा, रिकंसीडरेशन के लिए नहीं भेज सकता। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल को भी प्रेसिडेंट रिकंसीडरेशन के लिए नहीं भेज सकता।
समझ गया बात को? याद रखिएगा, फिर से बोल रहा हूं, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल पास होकर अगर आता है पार्लियामेंट से, लोकसभा से, राज्यसभा से प्रेसिडेंट के पास, तो प्रेसिडेंट को उसके ऊपर अप्रूवल देना मैंडेटरी है। प्रेसिडेंट उसको रिकंसीडरेशन के लिए वापस नहीं भेज सकता, प्रेसिडेंट उसको रिजेक्ट भी नहीं कर सकता। अभी वो भी आगे बताऊंगा। फिर अगला आता है Pocket Veto. यहां पे अगर इनडेफिनिट पीरियड के लिए प्रेसिडेंट एक बिल को अपने पास पेंडिंग रखने लगे, यानी किसी चीज को प्रेसिडेंट ने अपने पॉकेट में डाला और पॉकेट में डाल के भूल गया, उसके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया, तो ये हो गया Pocket Veto. ना प्रेसिडेंट ने रिजेक्ट किया उस बिल को, ना प्रेसिडेंट ने एक्सेप्ट किया उस बिल को, ना प्रेसिडेंट ने उस बिल को वापस भेजा for the reconsideration of the parliament. तो what is this? This is basically pocket veto. ठीक है ना। अब यहां पे देखिए, The president can exercise this veto power as the constitution does not prescribe any time limit within which he has to take the decision with respect to the bill. यानी कि अगर एक बिल प्रेसिडेंट के पास पहुंचा है तो प्रेसिडेंट उसको अपनी पॉकेट में रख सकता है, मतलब कितने भी समय के लिए पेंडिंग रख सकता है, क्योंकि कोई टाइम लिमिट नहीं लगाई गई है हमारे प्रेसिडेंट के ऊपर। यूएस में अगर आप बात करोगे, यूएस के प्रेसिडेंट के पास वहां से लेजिस्लेचर से कोई बिल जाता है तो यूएस के प्रेसिडेंट के लिए कंसीडरेशन के लिए दस दिन का समय है। दस दिन के अंदर यूएस के प्रेसिडेंट को डिसीजन लेना है। लेकिन इंडिया में प्रेसिडेंट के ऊपर किसी भी तरीके का कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। इंडिया का प्रेसिडेंट बिल को कितने भी समय के लिए अपने पास रख सकता है। इसीलिए यहां पे बोला गया that the pocket of the Indian president is bigger than the pocket of the American president, क्योंकि Pocket Veto में प्रेसिडेंट के पास लंबे समय तक अपने बिल को रखने की आजादी है, अमेरिकन प्रेसिडेंट को दस दिन के अंदर बिल के ऊपर डिसीजन लेना पड़ता है। ओके, अगर आप Pocket Veto का एग्जाम्पल देखो इंडिया में, तो भैया प्रेसिडेंट ज्ञानी जैल सिंह 1986 में इनके सामने एक बिल पहुंचा जिसका नाम था Indian post office amendment bill. इस Indian post office amendment bill को पास किसने किया था? तो राजीव गांधी जी की सरकार ने इसको पास किया था। अभी ये बिल के ऊपर बहुत से कंट्रोवर्सी थी। ये बिल फ्रीडम ऑफ प्रेस के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगा रहा था। अब इमरजेंसी के समय भी फ्रीडम ऑफ प्रेस के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगी थी, तो ऑब्वियस ही बात है 1986 में जब इस तरीके का कोई बिल राजीव गांधी जी की गवर्नमेंट में पास हुआ, कांग्रेस की सरकार में पास हुआ, तो पूरे देश में इसका विरोध होने लगा। अब जब ये बिल पार्लियामेंट से पास होके प्रेसिडेंट के पास पहुंचा, ज्ञानी जैल सिंह जी के पास, तो ज्ञानी जैल सिंह जी ने सोचा कि क्या करें भैया, इसको अप्रूवल दे देंगे तो लोग चिल्लाएंगे, कहीं ना कहीं मुझे भी बातें बोली जाएंगी। तो आप देखो कि ज्ञानी जैल सिंह जी ने यहां पे Pocket Veto का इस्तेमाल किया। 1986 में उनके पास बिल आया, उन्होंने बिल को पेंडिंग रखा अपने पास। 1989 तक उन्होंने उस बिल को अपने पास पेंडिंग रखा, क्योंकि उस बिल का बहुत जबरदस्त अपोजिशन हो रहा था। तीन साल बाद 1989 में जो नए प्रेसिडेंट आए थे आर वेंकटरमन, आर वेंकटरमन जी ने उस बिल को रिकंसीडरेशन के लिए वापस भेजा पार्लियामेंट के पास। लेकिन उस समय तक पार्लियामेंट में सरकार बदल चुकी थी और नेशनल फ्रंट की सरकार आ चुकी थी। नेशनल फ्रंट की सरकार ने बोला कि अब हम इस बिल को कंसीडर नहीं करेंगे और वो बिल ड्रॉप हो गया।
ठीक है, तो आप देखो दोस्तों, ये Pocket Veto की बात हमने कर ली। अच्छा, एक और बात दोस्तों, चाहे Pocket Veto हो, चाहे Absolute Veto हो, चाहे Suspensive Veto हो, अगर बात है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल की, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल के ऊपर President के पास किसी भी तरीके की कोई वीटो पावर नहीं है। और ये कब बताया गया? ये बताया गया twenty fourth constitutional amendment act 1971 के through. Twenty fourth constitutional amendment act 1971 के थ्रू ये बताया गया है कि भैया देखिए, अगर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल को पास करा दिया पार्लियामेंट में और वो पहुंचा President के पास, तो भैया President को साइन करना ही पड़ेगा। ना ही Absolute Veto अवेलेबल है, ना Suspensive Veto अवेलेबल है, ना ही Pocket Veto अवेलेबल है। ठीक है, अब बात करते हैं President veto over state legislation. भैया स्टेट लेजिस्लेशन के ऊपर President की किस हद तक वीटो पावर है? ठीक है, अगर किसी बिल को स्टेट लेजिस्लेचर ने पास किया तो वो नियम कब बनेगा? जब उसको गवर्नर की परमिशन मिल जाए। अगर गवर्नर को लगता है कि इस बिल को सॉरी President को रेफर करना चाहिए तो वो President को उस बिल को रेफर कर सकता है। अभी President के पास मान लीजिए स्टेट लेजिस्लेचर द्वारा प्राप्त किया कोई बिल पहुंच गया, वैसे तो देखा जाए गवर्नर के पास क्या क्या ऑप्शन है। स्टेट लेजिस्लेचर ने बिल को पास करके अगर गवर्नर के पास भेजा, ठीक है ना, तो गवर्नर के पास ऑप्शन क्या है? या तो वो उस बिल के एक्सेप्ट कर ले, उसके ऊपर एसेंट दे दे, या वो अपनी एसेंट को विदहोल्ड कर ले। तो या एक केस में उसने एक्सेप्ट किया, एक केस में उसने एक्सेप्ट करने से मना कर दिया, या फिर उस बिल को वो वापस कर दे स्टेट लेजिस्लेचर को फॉर द रिकंसीडरेशन। लेकिन याद रखिएगा, मनी बिल को फॉर रिकंसीडरेशन वापस नहीं किया जा सकता। मनी बिल को या तो गवर्नर एक्सेप्ट करेगा या रिजेक्ट करेगा। चौथा क्या कर सकता है गवर्नर की उस बिल को for the recommendation of the President reserve कर सकता है। Okay, for the recommendation of the President उस बिल को रिकवर कर सकता, वो रिकमेंड कर सकता है। तो भैया मान लीजिए President की रिकमेंडेशन के लिए रिजर्व कर दिया, अब President के पास पहुंच गया बिल। अब यहां पे President के पास क्या ताकत है इसको देखते हैं। President उस बिल को एक्सेप्ट कर सकता है, President उस बिल को रिजेक्ट कर सकता है, President गवर्नर से यह बोल सकता है कि भैया उस बिल को स्टेट लेजिस्लेचर के पास वापस भेजो रिकंसीडरेशन के लिए, लेकिन मनी बिल नहीं होना चाहिए। जो मनी बिल के केस में तो President नहीं बोल सकता कि भैया आप इसको स्टेट लेजिस्लेचर को वापस भेजो रिकंसीडरेशन के लिए, ना गवर्नर बोल सकता है ना President बोल सकता है। मनी बिल को या तो एक्सेप्ट करो या रिजेक्ट कर दो, रिकंसीडरेशन के लिए मत भेजो। तो मनी बिल के अलावा कोई दूसरा बिल है तो भाई वो बिल President बोल सकता है। अगर President के लिए रिजर्व कर दिया गवर्नर ने तो President बोल सकता है गवर्नर को कि आप एक काम करो, इस बिल को फिर से रिकंसीडरेशन के लिए भेजो स्टेट लेजिस्लेचर के पास। स्टेट लेजिस्लेचर के पास वो पहुंचेगा, स्टेट लेजिस्लेचर में फिर से उसके ऊपर बहस होगी, अमेंडमेंट या विदाउट अमेंडमेंट उस बिल को अगर स्टेट लेजिस्लेचर फिर से पास करके भेजता है गवर्नर के पास, तो गवर्नर उसको फिर से President के पास भेज देगा और President को यहां पे एक डिसीजन लेना पड़ेगा।
कभी ध्यान दीजिएगा, पार्लियामेंट के केस में अगर कोई बिल रिकंसीडर होके प्रेसिडेंट के पास आ जाता है तो प्रेसिडेंट को अप्रूवल देना मैंडेटरी हो जाता है। बट स्टेट लेजिस्लेचर के केस में अगर कोई बिल रिकंसीडर होके प्रेसिडेंट के पास आता है तो प्रेसिडेंट को अप्रूवल देना या एसेंट देना मैंडेटरी नहीं है। उसके बाद भी चाहे तो प्रेसिडेंट उसको रिजेक्ट कर सकता है, चाहे तो एक्सेप्ट करे, चाहे तो Pocket Veto के चलते टाल के रखे। यानी स्टेट लेजिस्लेचर वाले बिल्स के केस में अगर गवर्नर ने उस बिल को प्रेसिडेंट की कंसीडरेशन के लिए रिजर्व कर दिया तो प्रेसिडेंट के पास ताकत आ गई और यहां पे अनलिमिटेड Pocket Veto है, अनलिमिटेड Suspensive Veto है। यानी Suspensive Veto को एक्सरसाइज करने के बाद भी स्टेट लेजिस्लेचर द्वारा दिए गए बिल को रिजेक्ट कर सकता है प्रेसिडेंट या कितने भी समय के लिए उसको पेंडिंग रख सकता है। ठीक है, अभी यहां पे एक टेबल है दोस्तों, वो टेबल मैं आपके लिए बना देता हूं, थोड़ा उससे चीजें आपको क्लियर हो जाएंगी। 17.2 टेबल है लक्ष्मीकांत sixth edition की किताब में। एक तरफ है आपका सेंट्रल लेजिस्लेशन, एक तरफ है आपका स्टेट लेजिस्लेशन। ठीक है, अब यहां पे बात की जाए सेंट्रल और स्टेट लेजिस्लेचर में with respect to ordinary bills. With respect to ordinary bills बात करेंगे तो सेंट्रल लेजिस्लेशन के केस में अगर कोई बिल प्रेसिडेंट के पास पहुंच जाता है तो प्रेसिडेंट या तो उसको एक्सेप्ट करेगा, प्रेसिडेंट या उसको रिजेक्ट करेगा, ठीक है, या फिर प्रेसिडेंट उसको रिकमेंडेशन के लिए, रिकंसीडरेशन के लिए वापस भेजेगा पार्लियामेंट के पास। पार्लियामेंट उसको एक्सेप्ट करके अगर वापस प्रेसिडेंट के पास भेज देती है तो प्रेसिडेंट को अप्रूवल देना ही पड़ेगा। आप बोलोगे फायदा क्या हुआ रिकंसीडरेशन के लिए भेजने का? बहुत फायदा होता है दोस्तों। जब भी प्रेसिडेंट किसी भी बिल को वापस रिकंसीडरेशन के लिए भेज देगा ना पार्लियामेंट के, भैया देश भर में बहस छिड़ जाएगी कि प्रेसिडेंट ने पार्लियामेंट के बिल को रोक दिया, क्यों रोक दिया, क्या गलती है इसमें, तो पार्लियामेंट के ऊपर एक एडेड प्रेशर आ जाएगा। तो इस चीज को हल्के मत मत लीजिएगा, ये जो रिकंसीडरेशन के लिए भेजने वाली पावर है ना प्रेसिडेंट की, ये बहुत बड़ी पावर है। अगर कभी भी प्रेसिडेंट ने इस पावर को यूज कर दिया ना तो देश के लोग उस चीज को बहुत ध्यान से देखने पड़े देखने लगेंगे और पार्लियामेंट के मेंबर्स के ऊपर देश के लोगों का प्रेशर आ जाएगा। ठीक है, वहीं पे ऑर्डिनरी बिल्स की बात की जाए स्टेट लेजिस्लेशन में, तो यहां पे भी भैया जो प्रेसिडेंट है अगर उसके पास आता है एक्सेप्ट कर सकता है प्रेसिडेंट, रिजेक्ट कर सकता है या रिकंसीडरेशन के लिए वापस भेज देता है। मनी बिल की अगर बात की जाए तो देखिए, मनी बिल की जब भी बात होगी सेंट्रल लेजिस्लेशन में तो या तो आप एक्सेप्ट कर लो, ठीक है, या आप रिजेक्ट कर दो, लेकिन आप रिटर्न नहीं कर सकते, उसको रिकंसीडरेशन के लिए नहीं भेज सकते वापस पार्लियामेंट के पास, ठीक है ना। दूसरी बात, अगर स्टेट लेजिस्लेशन द्वारा पारित कोई मनी बिल प्रेसिडेंट के पास पहुंचता है तो वहां पे भी प्रेसिडेंट उसको या तो एक्सेप्ट कर सकता है या रिजेक्ट कर सकता है, लेकिन यहां पे भी प्रेसिडेंट उसको रिटर्न नहीं कर सकता है स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को। तो मनी बिल के केस में रिकंसीडरेशन के लिए बिल को स्टेट लेजिस्लेचर के पास वापस भेजना, ये स्टेट लेजिस्लेशन में भी नहीं कर सकती सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है, मतलब प्रेसिडेंट। तो प्रेसिडेंट मनी बिल को रिकंसीडरेशन के लिए पार्लियामेंट के केस में भी नहीं भेज सकता और स्टेट लेजिस्लेचर का अगर मनी बिल है उस केस में भी नहीं भेज सकता। तो या तो प्रेसिडेंट उसको एक्सेप्ट करे या रिजेक्ट करे। ओके, आगे बात की जाए with regard to constitutional amendment bill. अभी देखिए constitutional amendment bill state legislature में तो इंट्रोड्यूस हो नहीं सकते, तो स्टेट लेजिस्लेचर में तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल का कोई मतलब ही नहीं आया। बात आई सेंटर में। सेंटर में कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल अगर राज्यसभा और लोकसभा से पारित होकर प्रेसिडेंट के पास आ गया तो प्रेसिडेंट के पास कोई ऑप्शन नहीं है, प्रेसिडेंट को उसको अप्रूवल देना ही पड़ेगा। ना प्रेसिडेंट उसको रिजेक्ट कर सकता है और ना ही प्रेसिडेंट उसको रिकंसीडरेशन के लिए वापस भेज सकता है। ठीक है दोस्तों, तो ये पूरा टॉपिक वीटो पावर को मैंने बहुत ढंग से समझा दिया। प्रेसिडेंट की वीटो पावर में मेरे ख्याल से आपके सामने एक भी डाउट नहीं रहना चाहिए, बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। Thank you for watching this video friends, have a great day, good bye.